शाम की समय चाय पीते पीते में मटर छील रही थी तभी मुझे थोड़ा सा लाला चा गया एक कप फ्रेश फ्रेश ताजे ताजे हरे मटर लेंगे जो आजकल बहुत आ रहे हैं धो लेंगे धोने के बाद पानी निकाल देना हैं मटर को ग्राइंडर में डालकर तरदरा ग्राइंड कर लेंगे बिना पानी का ग्राइंड करना हैं पल्स मोट पर ग्राइंड कीजिए तरदरा सा ग्राइंड हो जाएगा इसे साइड में रखते हैं आधा चम्मच सौंप, आधा चम्मच साबुद्धनिया, एक इंच अध्रक का टुकडा, दो से तीन चॉप्ट हरी मिच लेंगे, इने कूट लेना है, इसी कूटे हुए मसाले से तड़का लगाएंगे, एक चम्मच तेल गरम पर लेंगे, तेल गरम होते ही इसमें कूटा हु मसाला डालेंगे, पहले इसे 30 से 40 सेकेंड भून लेना है, और अब 1 पूर्टी स्पून हीन, आधा चम्मच अल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिच पाउडर डालेंगे, पटाव पट इसे चला लेंगे, मसाले ड्राय है, इसलिए सिप आधा मिनट भूने, और इसमें ही दालेंगे, एक चम्मच बेसन, फ्लेम को लो रखना है, बेसन को भून लेंगे, एक से तेड़ मिनट में भून जाएगा, ग्रैंड किया हुआ मटर डालेंगे, एक छोटा चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर, आप चाहे तो धनिया पाउडर अवाइड भी कर सकते हैं, आधा चम्मच आमचुर पाउडर डालेंगे, इसे चलाते रहिए, नहीं तो यह चिपकने लगेगा, लो फ्लेम पर ढख कर तो मिनट कुप कर लेंगे, दो मिनट हो गए हैं, भून किया है, मैं गैस की फ्लेम बंद कर रही हूँ, लास्ट मिडा देगे, बारी कटा हु प्लीज लाइक शेयर कीज़ेगा, और मुझे ये बताईएगा, आप लोग ये रेसिपी कहां से देख रहे हैं, मुझे ये जारना बहुत अच्छा लगता है, स्टॉफिंग को एक प्लेट में निकाल कर थंडा होने देंगे, जब स्टॉफिंग ठंडी हो रही है, इसमें अधा चमच गरम मसाला डाल देंगे, मिक्स कर लेना है, आप चाहे तो इसे कढ़ाई में भी डाल सकते थे, मेरा ये साइड में ही रखा रह गया, जब तक स्टॉफिंग ठंडी हो रही है, आटा तयार कर लेंगे, मैंने हाँ पर एक कप मैदा लिया है, इसमें डाल देंगी 1 टेबल स्पून सेट किया हुआ घी, मिक्स कर लेंगे, मैदे के एक एक कन में घी लग जाना चाहिए, उसके बाद आप इस तरह से मुठी बांद कर देखिए, घी में इतना मोयन होना चाहिए, मुठी आसानी से बन जाए, अब इसमें डाल देंगे एक छुटा चमच जादा नमक, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, सॉफ्ट सा आटा गुठ लेना है, आटे की कंसिस्टेंसी इस तरह की गेली होनी चाहिए, अभी हम इसे गुठेंगे नहीं, सिर्फ हमने मिक्स किया है, डब कर 15-20 मिनिट के लिए रग देंगे, 15 मिनिट हो गए है, इस इसे मसल मसल कर एक बार फिर से चिकना कर लेना है, आटा एकदम चिकना हो गया है, अब आपको जितनी बड़ी कचोरियां बनानी है, उतनी बड़ी लोई तयार कर लेनी है, पांस से छे लोई बना लेना है, और एक एक लोई लीजिए, इस तरह से गोल कर देंगे, और उसके बीच में थोड़ा सा मूटा रखना है आप चाहें तो बेल भी सकते हैं पर बिना बेले ज्यादा अच्छी बनती है आटे की कंसिस्टेंसी इस समें भी आप चेक कर सकते हैं बिल्कुल इसी तरह का गीला चाहिए और आप लेलेंगे स्टफिंग मैं यहाँ पर थोड़ी थोड़ी ज्यादा भर रही हूँ आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज्यादा कर सकते हैं और अब इसे बन कर देना है जैसा हम स्टफिंग वाला पराठा बनाते हैं बिल्कुल वही प्रोसेस करनी है उपर का थोड़ा सा आठा निकाल देना है इस तरह से आठा निकालने से कचोरिया तेल में पटती नहीं है अच्छे से बन कीजिए और इसे बीच में दबा दीजिए और अब साइड साइड से इसे प्रेस करते जाए कचोरी को थोड़ा सा हमें बड़ा कर लेना है बीच में से प्रेस नहीं करना है मैंने यहाँ पर चार कचोरियां बना ली है इसे फ्राय कर लेंगे फ्राय करने के लिए तेल को गरम करना है फ्लेम को लो कर देना है एकदम हलका सा तेल गरम होना चाहि कोशिश कीजिएगा जिस तरफ से हमने बंद किया था उदर से डालेंगे फ्लेम को लो रखना है जितने कड़ाई में आसानी से आए उतने ही डालिएगा बिल्कुल धिमी धिमी आज पर इसी तरह से कुख होने दीजिए लगभग 4-5 मिनिट तक इसे हाथ नहीं लगाना है दो से साइड से भी होने देंगे ये देखिए कितनी फूली फूली गोल मटोल कचोरी रेडी हो रही है ये अभी नीचे से कच्ची है इसे तेल में डाल कर होने देते हैं जब दूनों तरफ से गुलाबी कलर की हो जाए तक तेल में से निकालना है एक्स्ट्रा तेल निकालते वे छन्नी पर रखते जाईए छन्नी पर रखने से कचोरिया सौगी नहीं होती है काफी देर तक खस्ता और क्रिस्पी रहती है गीला आटा गुतने के कारण कचोरिया को खोने में ज्यादा टाइम लेती है इसकी वज़े से ही खस्ता करारी बनती है और तलते समय फ्लीम को लो खस्ता नहीं बनेंगी सेकेंड बैज पी रेडी होते आ गया है फूली फूली कचोरियां रेडी है एक भी कचोरी ना तो फूटी है और ना ही पिचकी पिचकी बनी है सभी एकदम फूली फूली बनी है 100 परसंट गैरंटी है सुबह से शाम तक फूली की फूली रहेंगी मै यहां पर साथ में थोड़ी सी हरीविच फ्राय कर ले रही हूँ कचोरी को तोड़ने की आवाज सुनिए स्टफिंग भी सब तरफ पैल गई है एकदम खस्ता बनी है फूली फूली खस्ता कचोरियां खा कर तो मज़ा ही आ गया